हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello, जय हिंद आप सभी को भाई। मैं Vineet Tiwari, faculty of CSAT आपका स्वागत करता हूं StudyIQ IAS Hindi में। एक बार सभी लोग कमेंट करके बता दीजिए कैसे हैं आप सभी लोग। इज एवरीथिंग ओके? आवाज आ रही है क्या? सब कुछ परफेक्ट है? तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग प्रायिकता पढ़ रहे हैं और प्रायिकता में आज उसके आगे के क्वेश्चंस, कुछ ट्रेडिशनल क्वेश्चन जो प्रायिकता के होते हैं बेसिक समझ वाले, वो करते हैं। जैसे मैंने बताया था कोई भी प्रायिकता के चांसेस होते हैं, मान लो जैसे एक से लेके एक से लेके मैं कह दूं कि बीस तक की संख्याओं का नंबर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, ठीक है, चौदह पंद्रह, ठीक है, फिर उसके बाद से सोलह, फिर सत्रह, फिर अठारह, फिर उन्नीस और बीस, ठीक है। एक से लेके बीस तक की संख्याओं की अगर मैं बात करूं मेरे भाई, और मैं कहूं कि इसमें से एक संख्या का चुनाव किया गया और उस संख्या का मैं बोल दूं आपसे कि उस संख्या का तीन का गुणज होने की प्रायिकता क्या है। ओके, तो देखो एक से लेके बीस तक संख्याएं होंगी, टोटल ट्वेंटी होगी। तो मैंने बताया था हमेशा जितने भी कंडीशन होते हैं उसको नीचे लिखते हैं। कितने होंगे टोटल, कितने होंगे, तो टोटल संख्याएं हैं बीस, तो टोटल को हमेशा नीचे रखते हैं। ओके, फिर मैंने बोला कि तीन का गुणज होने की प्रायिकता क्या होगी, एक संख्या का इसमें से चुनाव करूं वो तीन का गुणज होने की प्रायिकता क्या होगी, तो आप क्या बोलोगे, तो देखो तीन का गुणज कौन सा होगा, तीन आएगा तो काम बनेगा, छह आएगा तो काम बनेगा, नौ आएगा तो काम बनेगा, बारह आएगा तो काम बनेगा, पंद्रह आएगा तो काम बनेगा, और उसके बाद से अठारह आएगा तो काम बनेगा। मतलब तीन के गुणज यही नंबर है। ओके, अब तीन के गुणज तीन आएगा तो काम बनेगा, छह आएगा तो, नौ आएगा तो, बारह आएगा तो, पंद्रह आएगा तो, अठारह आएगा तो, कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः, छह ऐसी संख्याएं होंगी जो तीन का गुणज है। तो नीचे मैंने बोला था टोटल रखते हैं, ओके, और ऊपर जिसकी बात करते हैं बस उसकी। ये प्रायिकता कोई चैप्टर नहीं है, ये एक कंडीशन है। ओके, जिसकी बात करते हैं बस उसको ऊपर रखते हैं, ठीक है, ये कंडीशन है, बस इस हिसाब से करते हैं। अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा तीन बटे दस, हमारा आंसर आ गया तीन बटे दस हमारा प्रायिकता का आएगा, ठीक है। ओके, आगे बढ़े तो अब देखो कुछ ट्रेडिशनल क्वेश्चंस करते हैं। ओके, मैं कहूं कि दो सिक्के उछाले जाते हैं, दो सिक्के उछाले जाते हैं, उनके सतह पर, उनके सतह पर, ठीक है, दो तीन क्वेश्चन लिखता हूं। पहला, उनके सतह पर पहला, दो हेड आने की प्रायिकता क्या है, हेड आने की प्रायिकता, ठीक है, दो हेड आने की प्रायिकता क्या है। फिर उसके बाद से दूसरा लिखता हूं, एक हेड आने की प्रायिकता क्या है। फिर तीसरा क्वेश्चन लिखता हूं, कम से कम, कम से कम एक हेड आने की प्रायिकता क्या है। चौथा लिखता हूं, अधिक से अधिक एक हेड आने की प्रायिकता क्या, अधिक से अधिक, ठीक है, एक हेड आने की प्रायिकता, ठीक है। इतने सारे क्वेश्चंस। इंग्लिश वाले भाई लोग अगर जो लोग होंगे तो इसे एटलीस्ट बोलते हैं, इसे एटमोस्ट बोलते हैं। ओके ओके, अब देखिए दो सिक्के उछाले जाते हैं। अब ये, ये ट्रेडिशनल क्वेश्चन होते हैं आपके probability के, ओके, ये हमारे ट्रेडिशनल क्वेश्चन होते हैं probability के। अब इनका कैसे आंसर आएगा, क्या आएगा, वो हमें देखना है। ओके, तो देखो दो सिक्के उछाले जाते हैं और उनके सतह पर आने की बात हो रही है, ठीक है, उनके सतह पर क्या क्या आ सकता है तो जरा देखते हैं। देखिए दो सिक्के अगर उछालेंगे ना मेरे भाई, तो दो सिक्के उछालेंगे तो हमेशा देखो पहले सिक्के पे हेड होगा और दूसरे पे टेल, पहले पे हेड और टेल दो सरफेस होंगे। दूसरे सिक्के पे भी यही होगा, हेड या तो हेड होगा या तो टेल होगा। ओके, अब ये दोनों उछाले जाएंगे तो दोनों पे कुछ ना कुछ आएगा, पहले का हेड आ सकता है, दूसरे का पे भी हेड आ सकता है, पहले पे हेड दूसरे पे टेल। तो ये कितने तरीके से इसको रीअरेंज कर सकते हैं वो हम पहले देखते हैं। अब इसको अगर रीअरेंज करूं तो पहले पे क्या हो सकता है, हेड आएगा, ठीक है, दूसरे पे भी हेड आ सकता है। ओके, फिर पहले पे हेड फिक्स किया था, दूसरे पे टेल आ सकता है, पहले पे हेड फिक्स किया तो पहले पे हेड आ सकता है, दूसरे पे टेल आ सकता है, ठीक है। या पहले पे ऐसे, तो पहले पे अगर टेल फिक्स कर दिया तो ये दूसरे पे हेड आएगा, और अगर पहले पे टेल फिक्स कर दिया तो दूसरे पे टेल भी आ सकता है। तो इतने तरीके से हम इसको रीअरेंज कर सकते हैं। कैसे करेंगे, तो देखो पहले पे हेड फिक्स किया तो दूसरे पे हेड आ सकता है, दूसरे सिक्के का ये हो गया। फिर पहले पे हेड किया तो दूसरे पे हो सकता है टेल आ सकता है, पहले पे टेल फिक्स किया, अब देखो पहले पे हेड फिक्स करके यही दो आ सकते हैं तरीके। फिर पहले पे टेल फिक्स किया तो दूसरे पे हेड आ सकता है, पहले पे टेल फिक्स किया दूसरे पे टेल आ सकता है। इतने चार तरीके से रीअरेंज कर सकते हैं। या ऐसे देखो हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ये ए एच एच हो गया, एच एच हो गया, एच का टी से मल्टीप्लाई करेंगे, एच का टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो एच टी हो गया। ओके, या ऐसे करो एच का एच से मल्टीप्लाई करेंगे, एच का एच से तो एच एच हो गया, एच का टी से मल्टीप्लाई करेंगे एच टी हो गया, फिर टी का एच से मल्टीप्लाई करेंगे तो टी एच हो गया, फिर टी का टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो टी टी हो गया। ओके, तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। ओके, तो देखो कितने तरीके से रीअरेंज कर सकते हैं। अगर टोटल हमें निकालना है तो पहले पे चार, दूसरे पे भी चार हो गया, तो पहले पे चार दूसरे पे चार हो गया, सॉरी पहले पे दो सरफेस दूसरे पे दो सरफेस, तो टोटल कितना आ गया, चार सरफेस, चार तरीके से रीअरेंज कर सकते हैं, ठीक है।
अब इसमें पहला क्वेश्चन मेरे भाई बोल रहा है कि दोनों के सतह पर आए संख्या का, बोला क्या है, दोनों के सतह पर आए, ये दोनों के सतह पर दो हेड आने की प्रायिकता क्या है। अब देखिए टोटल तो हो गया चार, पहले क्वेश्चन का अगर आंसर देते हैं तो टोटल हो गया चार, इसको इसी पेज पे लेके आते हैं, ठीक है, मैंने वहां समझा दिया था। तो इतने तरीके से रीअरेंज कर सकते थे, हेड हेड, फिर उसके बाद से हेड टेल, फिर उसके बाद से टेल हेड, और फिर उसके बाद से टेल टेल, इतने तरीके से मेरे भाई रीअरेंज कर सकते हैं। ओके, अब दोनों के सतह पर आए संख्या का कहा गया, संख्या नहीं आ रही है, दोनों के सतह पर आए मतलब हेड टेल जो भी आ रहे हैं उन पे दो हेड आने की प्रायिकता क्या, पहला है। अब दो हेड देखो नीचे हमेशा मैंने बोला था ना कि टोटल रखते हैं, नीचे एक दो तीन चार, चार तरीके से इसको रीअरेंज कर सकते हैं कि नहीं, तो नीचे चार हो गया। अब नीचे जब चार हो गया, कह रहा है कि दो हेड आने की प्रायिकता होगी, तो इसमें दो हेड कितनी बार आ रहा है, तो देखो एक ही ऐसा कंडीशन है जिसमें दो हेड आ रहा है, यही एक ऐसा कंडीशन है जिसमें दो हेड आ रहा है, मतलब एक बटे चार आ गया। अब उसके बाद से कह रहा है कि दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि एक हेड आने की प्रायिकता क्या है, तो नीचे चार हो गया, चार तो होगा ही होगा। एक हेड कहाँ कहाँ आ रहा है, तो एक हेड यहाँ आ रहा है और एक हेड यहाँ आ रहा है, तो टोटल कितने हो गए, तो टोटल दो ऐसे कंडीशन हो गए। अच्छा यहाँ पे लिख दीजिए केवल एक हेड, केवल एक हेड आने की प्रायिकता, तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे। तो एक हेड कहाँ पे आ रहा है, तो ये हो गया एक हेड यहाँ, एक हेड यहाँ आ गया, मतलब टोटल ये हो गया दो ऐसे कंडीशन, चार में से दो ऐसे कंडीशन हो गए जहां एक हेड आ गया, तो ये हो गया हमारा एक बटे दो आ गया, ठीक है। अब इसके बाद से तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि कम से कम एक हेड आने की प्रायिकता क्या है। ये थोड़ा अच्छा है, एटलीस्ट और एटमोस्ट का थोड़ा सा यूज देखेंगे, यूज केस क्या होता है, एटलीस्ट किसे कहते हैं, किस तरीके से कहते हैं, एटमोस्ट किसे कहते हैं, कैसे आता है एटमोस्ट, ये सब हम देखते हैं कि क्या होता है ये एटलीस्ट एटमोस्ट। तो देखिए जरा, एटलीस्ट एटमोस्ट कुछ नहीं, जरा ध्यान से देखेंगे। एटलीस्ट का मतलब होता है कि कम से कम, कम से कम का मतलब क्या हो गया। अच्छा ऐसा अगर आप सिनेरियो एक इमेजिनेशन करिए कि आप मान लो मैं किताबें बांट रहा हूं, ओके, किताबें बांट रहा हूं, बहुत सारी किताबें दे रहा हूं, स्टूडेंट्स के बीच में बांट रहा हूं और बहुत डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स की है। तो एक लड़का आके कह रहा है कि एक लड़का कह रहा है कि कम से कम सर मुझे एक किताब दीजिएगा, कम से कम एक किताब जरूर दीजिएगा, एक कम से कम एक किताब दीजिएगा, कम से कम एक, मतलब वो कह रहा है कि मिनिमम मुझे एक दीजिएगा, इससे ज्यादा दे देंगे तो भी मैं रख लूंगा। समझ पा रहे हो, कम से कम एक दीजिएगा, मतलब इसमें जो मांगने वाला है उसे क्या चाहिए, तो उसे चाहिए कम से कम एक, मतलब एक तो चाहिए ही चाहिए, बुरी से बुरी कंडीशन में एक तो चाहिए ही चाहिए।
ठीक है, कम से कम वर्ड यूज होता है ना, तो वो मिनिमम मिनिमम रेंज सेट करता कि मिनिमम इतना तो चाहिए चाहिए, उससे ज्यादा मिल जाए तो कोई फर्क नहीं, मजा आ जाएगा। आप तीन दो, चार दो, पांच दो, छह दो, लेकिन कम से कम एक तो दे ही दो आप। यही कहते हैं ना, कम से कम एक तो दीजिए, प्लीज प्लीज एक, कम से कम एक दे दीजिए। तो कम से कम एक का मतलब क्या हो गया कि एक तो दीजिए, इससे ज्यादा भी देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हम रख लेंगे। ओके, अच्छा वही मान लो, अगर मान लो किसी स्टूडेंट के पास बहुत सारी किताबें होती हैं, पहले से ही उसके पास किताबें हैं, और मैं जबरदस्ती सबको फोटो क्लिक कराने के लिए सबको बांट रहा हूं कि हाँ सबको मिल रहा है, सबको मिल रहा है, तो वो स्टूडेंट क्या कहेगा, अरे मेरे रूम पे पढ़ाई है सर, ठीक है अधिक से अधिक एक ही दीजिएगा, उससे ज़्यादा नहीं, या अधिक से अधिक दो दीजिएगा, उससे ज़्यादा नहीं। अधिक से अधिक मतलब उसने मैक्सिमम रेंज फिक्स कर दिया, मैक्सिमम जो बाउंड्री लाइन है ना वो फिक्स कर दिया कि अधिक से अधिक सर दो ही दीजिएगा, अधिक से अधिक दो दीजिएगा। इसका मतलब क्या होगा कि दो दीजिएगा तो भी काम चलेगा, दो से कम भी देंगे तो भी काम चलेगा, मतलब एक भी देंगे तो काम चलेगा, नहीं भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं, अधिक से अधिक दो दीजिएगा। नहीं, आप खाना खाते हो, मम्मी जब रोटी देती हैं, ऐसा भी सोच सकते हो, जब मम्मी रोटी देती हैं तो क्या होता है कि जब आपका पेट भर गया होता है, लगातार कई बार रोटियां दे देती हैं, उसके बाद लास्ट वाली जब रोटी आती है या लास्ट में चार पांच रोटियां मम्मी लेके आती हैं, तो मैं कहता मम्मी पेट भर गया, मम्मी पेट भर गया, तो मम्मी कहते नहीं नहीं लो लो लो, तो तीन चार एक साथ इकट्ठे दे देंगे, इकट्ठे अगर निकाल रही होंगी तो आप क्या बोले, रुको रुको, बहुत ज़्यादा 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 दो देना, उससे ज़्यादा नहीं। मतलब अगर वो तीन भी देना चाह रहे हैं तो आप मना करोगे, चार भी देना चाह रहे हैं तो मना करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा दो, उससे ज़्यादा पेट में जगह नहीं है हमारे, ज़्यादा से ज़्यादा आप दो देना, ठीक है, अधिक से अधिक। मतलब आप कहना क्या चाह रहे हो कि अधिक से अधिक अगर देना होगा तो दो देना, बहुत लाड प्यार दुलार अगर आपका उमड़ रहा है मम्मी तो आप दो रोटी दीजिए, उससे ज्यादा मत दीजिए, मैक्सिमम दो दीजिए, उससे कम भी देंगी एक भी देंगी तो काम चला, वैसे भी मेरा पेट भरा हुआ है, ठीक है, या नहीं भी देंगी तो कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरा पेट भरा हुआ है। समझ पा रहे हैं आप? तो अधिक से अधिक मतलब मैक्सिमम रेंज फिक्स करना। तो एक तरीके से ऐसे समझ सकते हैं, एटलीस्ट जब होता है ना, एटलीस्ट, एटलीस्ट होता है मेरे भाई, तो एटलीस्ट का मतलब मिनिमम रेंज होता है, minimum range, minimum range fix करना। मतलब अगर मान लो एटलीस्ट अगर मैं टू कह दूं तो इसका मतलब हो गया कि दो तो दीजिए ही दीजिए, दो से अधिक भी दे सकते हैं, मतलब मिनिमम वाला फिक्स है, मैक्सिमम फिक्स नहीं, इसमें मिनिमम फिक्स है, इसमें क्या है, मिनिमम फिक्स है। एटलीस्ट में क्या है, मिनिमम फिक्स है, मैक्सिमम कोई फिक्स नहीं है। ऐसा समझ लिए, मिनिमम फिक्स है, मैक्सिमम कोई फिक्स नहीं है, मतलब दो दीजिए, तीन दीजिए, चार दीजिए, पांच दीजिए, कोई भी जितना दीजिए हम रख लेंगे। अच्छा, एटमोस्ट का क्या मतलब होता है? एटमोस्ट मतलब अधिक से अधिक। एटमोस्ट का मतलब होता है मेरे भाई, इसमें मैक्सिमम रेंज फिक्स होता है, इसमें मिनिमम रेंज फिक्स होता है, इसमें मैक्सिमम रेंज फिक्स होता है, ठीक है। मैक्सिमम रेंज मतलब मैक्सिमम तो फिक्स है लेकिन मिनिमम के बारे में कुछ नहीं बोला गया। अगर मैं कह दूं कि एटलीस्ट एटमोस्ट अगर मैं कह दूं मेरे भाई तीन, इसका मतलब क्या हुआ, तीन है मैक्सिमम फिक्स है, इससे कम भी मिले तो कोई फर्क नहीं पड़ता, तीन दो एक या जीरो कुछ भी मिले तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ना भी मिले तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। वही मम्मी वाला केस याद करिए। ओके, तो इस तरीके से आप फिक्स कर सकते हैं। तो एटलीस्ट का क्या मतलब होगा, नीचे आगे हमारा नीचे टोटल चार ही आएगा। ओके, चार आएगा। अब उसके बाद से मेरे भाई जब नीचे चार आएगा तो ऊपर क्या आ सकता है, तो ऊपर देखिए एटलीस्ट कम से कम एक, कम से कम एक मतलब कौन सा, तो एक तो आ ही है, उससे ज्यादा भी आए तो कोई फर्क नहीं पड़ता, मतलब ये इसमें एक है ही है। और कम से कम बोल दिया एक, इसका मतलब एक से ज्यादा वाला भी केस कंसीडर करेंगे, मतलब जिसमें दो भी आ गया तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, तो तीन बटे दो हो गया। एक तो आए ही आए, कम से कम एक, मतलब एक तो आए ही आए, उससे ज्यादा भी मिलेगा तो मैं मना नहीं करूंगा, मैं खुशी खुशी ले लूंगा उसे, ठीक है, उससे ज्यादा भी आए, ठीक है, मतलब दो भी आए तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, मतलब हम ले लेंगे। और अधिक से अधिक मतलब मैक्सिमम बाउंड्री लाइन सेट कर दिया, मतलब अधिक से अधिक मिले, अधिक से अधिक एक, मतलब एक मिले, अधिक से अधिक एक ही मिले, उससे ज्यादा ना मिले। अधिक से अधिक एक का मतलब क्या हो गया मेरे भाई, तो अधिक से अधिक एक का मतलब एक तो मिले, मैक्सिमम एक मिले, ना भी मिले तो कोई फर्क नहीं पड़ता, इसमें ना वाला भी ये शामिल करेंगे। ये अक्सर लड़के गलतियां कर देते हैं, ये वाला शामिल नहीं करते। अधिक से अधिक एक का मतलब मैक्सिमम रेंज फिक्स है, मैक्सिमम बाउंड्री लाइन फिक्स है, अधिक से अधिक एक दीजिएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, एक दीजिए, नहीं भी देंगे खाना पेट भरा हुआ कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो एक एक हो गया ये भी केस, और ना वाला भी जिसमें नहीं भी आ रहा वो भी अधिक से अधिक वाले में करते हैं। तो टोटल कितना आ गया, तो तीन बटे चार हमारा आंसर आ गया, ठीक है, ओके। अब जैसे दो सिक्के उछाले जाते हैं वैसे तीन सिक्के मैं कह देता हूं, तीन सिक्के उछाले जाते हैं, ठीक है, तीन सिक्के होंगे तो कह रहा है कि इनके सतह पर आए संख्या का आ, संख्या का कह रहा है उनके सरफेस पर आए कम से कम दो हेड, कम से कम दो हेड आने की प्रायिकता बताइए। दूसरा मैं लिखूं अधिक से अधिक, अधिक से अधिक दो हेड, ध्यान से करिएगा। फिर तीसरा मैं लिख दूं केवल, केवल एक हेड, केवल एक हेड। अब बताइए क्या होगा, इनका आंसर क्या आने वाला। तो देखो जरा मैं ही बता देता हूं। देखो एक सिक्का उछाल, दो तीन सिक्के अब इस बार उछाला गया, तो सबसे पहले आपको कितने तरीके से रीअरेंज करना है ये हमें देखना पड़ेगा। हेड टेल हो गया पहले वाले में भी, दूसरे सिक्के पे भी हेड टेल हो सकता है, तीसरे पे भी हेड टेल हो सकता है। अब आगे हम आपको ये भी बताएंगे, हो सकता है कोई सिक्का खोटा है, जैसे सोल शोले मूवी में आपका आ, कौन सा आपका जो अमिताभ बच्चन जय वाला सिक्का जो था, तो जय का सिक्का क्या होता था, तो दोनों तरफ एक ही होता था, एक ही तरफ दोनों तरफ टेल टेल ही होता था, समझ गए। तो वैसा भी सिक्का हो सकता है कि दोनों तरफ हेड हेड हो या दोनों तरफ टेल टेल हो, खोटा सिक्का या वैसा कुछ कह सकते हो जो डिफेक्टिव हो। ओके, तो उसके भी क्वेश्चंस करेंगे, फिलहाल ये देखते हैं। ओके, अच्छा इसको कितने तरीके से रीअरेंज करना है, तो अगर मैथ्स से अगर डायरेक्ट करना है तो दो इस पे सरफेस, दो इस पे सरफेस, दो इस पे सरफेस, तो टोटल कितने आ गया, तो आठ तरीके से इसको रीअरेंज कर सकते हैं। ओके, आठ तरीके से हम टोटल इसे रीअरेंज कर सकते हैं। ओके, डन है मामला। अच्छा, आठ तरीका कौन सा होगा, तो देखो जरा, पहले पे हेड फिक्स करेंगे, दूसरे पे भी हेड फिक्स करेंगे तो तीसरे पे हेड आ सकता है। पहले पे हेड फिक्स कर लेंगे, दूसरे पे हेड फिक्स रहने देंगे, दूसरे पे टेल आ गया। तो पहले पे हेड दूसरे पे हेड फिक्स करके ये दो ही तरीके हो सकते हैं, हेड टेल हेड टेल वाले। ओके, अब इसके आगे थोड़ा बढ़ते हैं मेरे भाई। अब पहले पे हेड रहने देते हैं, अब दूसरे पे टेल फिक्स कर देते हैं, तो तीसरे पे क्या आ सकता है, हेड आ सकता है। पहले पे हेड कर दिया, दूसरे पे टेल फिक्स था ही था, अभी किया हमने तो दूसरे तीसरे पे टेल आ सकता है। ठीक है, मतलब पहले पे हेड फिक्स करके तो दूसरे पे एक बार यहाँ फिक्स किया, हेड किया, तो ये दो तरीके। पहले पे हेड फिक्स करते हुए दूसरे पे टेल फिक्स कर दिया, तो ये दो तरीके। ओके, ये हो गए। अब इसके बाद के अगले क्या आएंगे, तो अब पहले वाला चेंज करेंगे, जैसे पहले पे अब टेल फिक्स कर दिया, सेम यही से सिनेरियो, तो दूसरे पे हेड फिक्स कर दीजिए, ऐसे लिखना हो। दूसरे पे हेड फिक्स करेंगे तो तीसरे पे हेड आ सकता है, पहले पे टेल था दूसरे पे हेड था तो तीसरे पे टेल आ सकता है। ठीक है, तो पहले पे टेल फिक्स कर लिया, दूसरे पे भी अब टेल फिक्स कर लिया, तो उसके बाद से तीसरे पे हेड आ सकता है। पहले पे टेल फिक्स कर लिया, दूसरे पे भी टेल फिक्स कर लिया, तो तीसरे पे टेल आ सकता है। तो इतने तरीके से रीअरेंज हो सकता है। तो टोटल कितने तरीके होंगे, तो टोटल आठ तरीके होंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ होंगे। ठीक है, तो नीचे तो आठ आएगा, देखो आठ यही वाले थे, आठ थे। अगर आपको नहीं ऐसे आ रहा है तो देखो ऐसे करो, हेड का हेड से मल्टीप्लाई करिए, हेड का टेल से मल्टीप्लाई करिए, फिर टेल का हेड से, फिर टेल का टेल से, फिर उसके बाद से इन इनके साथ फिर वही कर लीजिए काम। ओके, नीचे तो आठ आएगा। कह रहा है कम से कम दो हेड, कम से कम दो हेड का मतलब मिनिमम रेंज, मतलब दो तो होगा ही होगा, अब उससे ज्यादा भी हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, मतलब दो तीन चार वाला सबके सब कम से कम दो दीजिएगा, कम से कम दो दीजिएगा। इसका मतलब दो तो मुझे चाहिए चाहिए हर हाल में, उसके बाद उससे ज्यादा भी दो तो मतलब कोई फर्क नहीं पड़ता। मिनिमम रेंज जब फिक्स होता है ना तो उससे ज्यादा की भी उम्मीद की जाती है। ओके, अब कम से कम दो, कम से कम दो मतलब दो वाले कंसीडर होंगे और तीन वाले भी होंगे, चार तो है नहीं, दो और तीन वाले। तो देखो तीन वाले ये भी एक दो इसमें भी है, दो हो गया, तीन हो गया, फिर इसमें एक ही है, चार हो गया, फिर उसमें अब उसके बाद से मतलब दो हेड तो इनमें है और एक यहाँ पे तीसरे वाला ये है, मतलब ये चार हो गया, चार बटे आठ आ गया, तो एक बटे दो आ गया। ठीक है, डन है मामला। अधिक से अधिक दो हेड आने की प्रायिकता, अधिक से अधिक का मतलब क्या हो गया, तो अधिक से अधिक का मतलब हो गया एटमोस्ट वाला, मतलब दो तो दो मैक्सिमम देना है तो दो दीजिए, उससे कम भी देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, मतलब दो या दो से कम जितने भी केस होंगे सब इसमें इंक्लूड हो जाएंगे। दो या दो से कम मतलब इसमें अधिक से अधिक में मैक्सिमम रेंज फिक्स कर दिया, ठीक है, मैक्सिमम रेंज फिक्स कर दिया, वो मिले या उससे कम मिले तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। अधिक से अधिक दो रोटी दीजिएगा मम्मी, पेट में जगह नहीं है, अधिक से अधिक दो ही दीजिएगा अगर आपको बहुत उम्मीद है, मतलब अधिक से अधिक वाले में देने वाला ज्यादा से ज्यादा देना चाहता है, ठीक है, और कम से कम वाले में देने वाला कम से कम देना चाहता है और लेने वाला ज्यादा से ज्यादा देना चाहता है, इस तरीके से भी देख सकते हैं। ओके, तो अब इसमें देखो दो वाला भी लेंगे एक में ही होगा, और नहीं भी होगा वो भी केस कंसीडर करेंगे। इसका मतलब तीन वाला बस गायब करेंगे तो एक ये छोड़ देंगे तो बाकी सब के सब इसमें इंक्लूड हो जाएंगे। एक दो तीन चार पांच छह सात हो गए, तो टोटल आठ में से सात हो गए, अधिक से अधिक ये हो गया। केवल एक हेड कहाँ कहाँ है मेरे भाई, तो केवल एक हेड, एक हेड यहाँ है, एक हेड यहाँ है और एक हेड यहाँ है, तो केवल एक हेड हमारा तीन जगह है, मतलब आठ में से तीन जगह केवल एक हेड है। केवल एक हेड कहाँ पे है, तो एक केवल एक हेड कहाँ पे, एक हो गया यहाँ पे, एक यहाँ पे हो गया, उसके बाद से दो हो गया और तीन हो गया, तो तीन जगह केवल एक हेड है। ओके, तो तीन बटे आठ हो गया। इस टाइप का क्वेश्चन समझ में आ गया। ओके, डन है मामला, बढ़े आगे। चलिए अब मैं कहता हूं कि एक सिक्का, एक सिक्का और एक पासा उछाला गया। अभी बेसिक्स है, अब इसमें देखना बहुत सारे कलाकारियां करेंगे। उछाला गया, तो अब मैं कहूं कि उनके सतह पर, पहला क्वेश्चन लिखूं, उनके सतह पर, उनके सतह पर एक सम संख्या के साथ, एक सम संख्या के नहीं, ऐसे लिखिए, हेड के साथ, हेड के साथ, हेड के साथ एक सम संख्या आने की प्रायिकता, सम संख्या आने की प्रायिकता, ठीक है। दूसरा मैं क्वेश्चन लिख दूं, हेड के साथ, हेड के साथ अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता, ठीक है। तीसरा मैं लिख दूं, हेड के साथ अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता, हेड के साथ या टेल के साथ चार से अधिक संख्या आने की प्रायिकता, ठीक है, हेड के साथ चार से अधिक संख्या आने की प्रायिकता। अब देखो एक सिक्का और एक पासा, इसका केस क्या बनेगा जरा देखिए। अच्छा अभी कॉन्सेप्ट मैं करा रहा हूं, कॉन्सेप्ट के बाद बहुत एडवांस लेवल के भी क्वेश्चंस करा दूंगा। तो यूट्यूब पे थोड़ा सा समय का मुझे अभाव हो रहा है, लेकिन इसमें भी हम समय निकाल ले रहे हैं और निश्चिंत रहिए, जल्दी ही जल्दी समय ज़्यादा से ज़्यादा निकालेंगे हम यूट्यूब के लिए, ठीक है। मतलब इस वीक का देख लीजिए, फिर मैराथन भी हमारा शेड्यूल होगा ही होगा, और इस वीक तो ऐसे ही ऐसे ही हमारी क्लासेस चलेंगी आधे घंटे, उससे ज़्यादा मैं उसके बाद नेक्स्ट वीक से मैं मोर देन वन आवर्स का टाइम टाइम निकालूंगा आप लोगों के लिए प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। तो अभी थोड़ा सा इसका कॉन्सेप्ट देख लेते हैं फिर, ओके। तो बहुत सारी चीजें होंगी। देखो एक सिक्का बोला गया ना, एक सिक्का मतलब सिक्के में क्या होता है, हेड टेल होता है, बड़ा आसान है। और उसके बाद से पासे में क्या होता है, एक होता है, दो होता है, तीन होता है, चार होता है, पांच होता है, छह होता है। पासा मतलब लूडो में छक्का जो जिसे बोलते हैं, उसमें छह सरफेस होते हैं, छह पे अलग अलग नंबर प्रिंट होते हैं, एक से लेकर छह तक की संख्याएं प्रिंट होती हैं, ठीक है। ये होता है हमारे पासे में, ठीक है। अब देखो कितने तरीके से रीअरेंज कर सकते हैं, तो इसमें दो सरफेस, इसमें कितने हैं, छह है, तो दो गुणे छह बारह तरीके से हो सकता है। वो बारह तरीके क्या हो सकता है कि देखो हेड के साथ वन आ जाए, या है इस पे हेड ही आए उस पे दो आ जाए पासे पे, इस पे हेड आए पासे पे तीन आ जाए, इस पे हेड आ जाए पासे पे चार आ जाए, पहले पे इस पे हेड आ जाए पासे पे पांच आ जाए, फिर हेड आ जाए पासे पे छः आ जाए, फिर उसके बाद से टेल आ जाए पासे पे एक आ जाए, फिर टेल आ जाए पासे पे दो आ जाए, फिर टेल आ जाए पासे पे तीन आ जाए, टेल आ जाए पासे पे चार आ जाए, टेल आ जाए पासे पे पांच आ जाए, टेल आ जाए पासे पे छः आ जाए। तो इस तरह ये हो सकते हैं इतने, ओके। ये तो बारह तरीके ये हो गए। अब कह रहा है पहला क्वेश्चन हेड के साथ, नीचे तो सबके बारह होगा, ये कंफर्म है, नीचे बारह होगा सबके कंफर्म है, बारह होगा। अब कह रहा है कि टेल हेड के साथ एक सम संख्या, तो हेड के साथ एक सम संख्या कहाँ आ रही है जरा देखेंगे। तो हेड के साथ सम संख्या, हेड के साथ सम संख्या, टेल नहीं बोला, हेड हो और एक सम संख्या हो, तो हेड और एक सम संख्या कहाँ है जरा देखिए। तो हेड एक सम संख्या ये है, हेड एक सम संख्या ये है, हेड और एक सम संख्या ये, सम संख्या इधर भी है लेकिन ये टेल के साथ है। हमसे बोला गया कि हेड के साथ सम संख्या कितनी होनी चाहिए, तो हेड के साथ सम संख्या तीन बार है, तो ये तीन बटे बारह, तो फाइनली एक बटे चार आ गया। अब कह रहा है हेड के साथ अभाज्य संख्या, अब अभाज्य संख्या किसे बोलते हैं, तो अभाज्य संख्या होता है हमारा, अभाज्य संख्या किसे बोलते हैं, तो अभाज्य संख्या हमारा होता है दो होता है, तीन होता है, फिर पांच होता है। सिक्के में यही होगा, दो तीन पांच होगा, एक नहीं होता, एक अभाज्य संख्या नहीं होती, एक नेदर प्राइम नार कंपोजिट होता है, ठीक है।
मतलब यही हेड के साथ दो आ जाए, तीन आ जाए और पांच आ जाए। हेड के साथ दो आ जाए यहाँ है, तीन आ जाए तो हो जाए, पांच आ जाए तो हो गया। मतलब हेड के साथ आना चाहिए। अभाज्य संख्या तो इधर भी आ रही है, ए, दो तीन, दो तीन पांच उधर भी है, लेकिन हेड के साथ अभाज्य संख्या मतलब दो तीन पांच ही हो गया, मतलब इसका भी तीन हो गया, तो सेम इसका भी आंसर एक बटे चार ही होगा। अब इसमें करेंगे टेल के साथ चार से अधिक संख्या, अब टेल के साथ चार से अधिक तो हेड वाला कंसीडर नहीं करेंगे, टेल के साथ बोला है चार से अधिक। अब चार से अधिक मतलब पांच आ जाए तो काम बनेगा, पांच आ जाए और छह आ जाए तो काम बनेगा। मतलब ये दो ऐसे केस हैं जो टेल के साथ चार से अधिक, नंबर पांच आ जाए टेल के साथ या फिर टेल के साथ छह आ जाए, तो तभी तो कहेंगे चार से अधिक, मतलब इसका एक बटे छह आ गया, ठीक है। तो ऐसी ही क्लासेज लेके आएंगे और निश्चिंत रहिए, हम इस पे प्रैक्टिस, इसका टाइम बढ़ा दूंगा मैं, क्लास का थोड़ा सा समय मैनेज करने में मैनेज कर रहा हूं मैं, एक बैच खत्म हो जाएगा हमारा जल्दी इस वीक, उसके बाद से यूट्यूब की टाइमिंग बढ़ा देंगे और जल्दी ही नया मैराथन, नेक्स्ट मैराथन लेके आऊँगा आप लोगों के मध्य, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं हम अगली क्लास में। और लाइक शेयर कमेंट करते रहें आप लोग, जल्दी इसका नेक्स्ट पार्ट और बड़ा वर्जन लेके आएंगे और एडवांस वर्जन के क्वेश्चंस लाएंगे, ठीक है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.